कोरोना वाइरस के खलाफ जब पूरे देश के साथ गाजीपूर भी युद्धरत है तो एक से एक मानवता के द्रिश्य देखने को मिल रहे हैं ऐसा ही एक द्रिश्य गाजीपूर पुलिस से भी जुड़ा देखने को मिला है आप कोई जानकारी तो है ही कि लॉकडाउन के दौरान सरकार के साथ गैर सरकारी एजनसिया भी लोगों की मदद में जुटी है इसी करम में पुलिस अधिक्षक डॉक्टर ओपी सिंग के निर्देशन में गाजीपूर पुलिस भी अपने स्तर पर धेरो प्रयास कर रही है आपने अभी तक डंडा चलाती पुलिस को बहुत देखा होगा लेकिन दूद बाटती पुलिस आप शायद पहली बार देख रहे होंगे शनिवार को गोरा बजार चौकी प्रभारी क्रिपेंद्र प्रताप सिंग द्वारा बच्चों के साथ स्क्रीनिंग कराने आई महिलाओं के बीच दूद का वितरन कराए गया ये महिलाएं जला अस्पताल में छोटे बच्चों के साथ भारी संख्या में स्क्रीनिंग कराने आएं थी उनके साथ मौझूद बच्चों का पेट खाली न रहे इसे देखते हुए दूद का वितरन किया गया गाजीपुर पुलिस के इस रूप को देख लोग ये बोल पड़े कि वह क्या बात है बच्चों को दूद पिराकर पुलिस ने मानवता का परिचे देते हुए इस बात का संदेश दिया है कि वो हर वसीबत में चंता के साथ है महिलाओं को दूद बातने के इस काम में कॉंस्टिबल प्रदीप यादव अरुन राज समेत तमाम पुलिस कर्मी शामिल रहे गाजीपुर की ऐसी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हम आप तक ऐसे ही खबरों को पहुचाते रहें